तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 में हमसे क्या पूछा गया है। A force of 10 newton displaces an object through 20 centimetre and does work of 1 joule in the process, find the angle between the force and the displacement. तो यहाँ पे क्या करते हैं, हम किसी ऑब्जेक्ट में 10 न्यूटन का force लगाते हैं और वो यहाँ पे क्या होता है 20 सेंटीमीटर डिस्प्लेस होता है और इसमें जो हमारे यहाँ पे वर्क डन लगता है वो हमारे यहाँ पे 1 जूल का लगता है। तो हमें यहाँ पे बताना है कि force and displacement के बीच में जो एंगल बन रहा है वो हमारे यहाँ पे कितनी डिग्री का बन रहा है। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या गिवन है, force गिवन है। force हमें यहाँ पे 10 न्यूटन का गिवन है। उसके बाद हमें यहाँ पे displacement गिवन है 20 सेंटीमीटर। इसको हम यहाँ पे मीटर में चेंज कर लेंगे 100 से डिवाइड करके, तो ये हमारा हो जाएगा 0.2 मीटर हो जाएगा। और उसके बाद हमें यहाँ पे वर्क डन गिवन है, तो वर्क डन हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 1 जूल गिवन है। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। वर्क डन का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, force multiply displacement multiply यहाँ पे हो जाएगा कॉस थीटा। हमने यहाँ पे थीटा की वैल्यू निकाली है। वर्क डन हमारे यहाँ पे कितना है, 1 है। force हमारे यहाँ पे 10 न्यूटन है, displacement हमारा यहाँ पे 0.2 हो जाएगा, मल्टीप्लाई यहाँ पे हो जाएगा कॉस थीटा। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई करने पे ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, 10 को 2 से करेंगे तो 20 हो जाएगा, पॉइंट से एक जीरो हट गया तो यहाँ पे बचा हमारा 2, तो ये हमारे यहाँ पे हो जाएगा कॉस थीटा। तो ये हमारा हो जाएगा 2 cos theta and cos theta ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा 1/2। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करके 2 इसके नीचे चला जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा 1/2। हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इसको कंपेयर करना पड़ेगा किससे, हमें पता है कि कॉस 60 की जो वैल्यू होती है वो हमारे यहाँ पे क्या होती है, 1/2 होती है। अगर मैं यहाँ पे इससे कंपेयर करूँगा तो सिंपल जो थीटा की वैल्यू है वो हमें साफ साफ दिख रही है कितनी है, 60 डिग्री है। कितनी हमारे यहाँ पे 60 डिग्री। तो हमने यहाँ पे निकाले जो हमारे यहाँ पे force and displacement के बीच में जो एंगल बनेगा वो हमारे यहाँ पे 60 डिग्री का एंगल बनेगा। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर भी समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।